Hello everyone, welcome back Gtech poly. तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं आप लोग अच्छे होंगे एंड अपनी पढ़ाई भी कर रहे होंगे। तो यहाँ पे स्टूडेंट हम आज स्टार्ट करने वाले हैं एक नया चैप्टर, चैप्टर नंबर नाइन, जिसमें हम roofs यानी छतों के बारे में बात करने वाले हैं। अगर हम प्रीवियस लेक्चर्स की बात करें या प्रीवियस चैप्टर की बात करें तो उसमें हम लोगों ने डिफरेंट टाइप्स के क्या देखा था, फ्लोरिंग के बारे में बात किया था। फ्लोरिंग का मतलब क्या था, फर्श के बारे में हम लोगों ने डिफरेंट टाइप्स के मटेरियल के आधार पे, फिर हम लोगों ने यूज के आधार पे देखा हुआ था कि फ्लोरिंग कैसे करते हैं। अब हम यहाँ पे बात करने वाले हैं किसकी, आज हम बात करने वाले हैं रूफ यानी यहाँ पे छतों की बात करने वाले हैं। ठीक है, तो सबसे पहले हमेशा की तरह देख लेते हैं एक बार कि बेटा हमारे, हमें पढ़ना क्या है, हमारा जो सिलेबस है वो क्या-क्या है इस चैप्टर में, चैप्टर नंबर नाइन में। तो रूफ यानी बेटा जानते हैं आप, रूफ को हम क्या कहते हैं, छत कहते हैं। ठीक है, सिंपल सा क्या है बेटा, ये हम छतों के बारे में यहाँ पे बात करने वाले हैं। अब अगर बात करें छत के बारे में तो देखिए छतों के बारे में अगर हम बात करें कि टाइप ऑफ roofs यानी रूफ के प्रकार, ठीक है, कि रूफ कितने टाइप्स के होते हैं। दूसरा कॉन्सेप्ट ऑफ फ्लैट यानी फ्लैट रूफ के बारे में, पीच्ड रूफ इसी को हम बेटा स्लोप रूफ भी कहते हैं, फिर इसके बाद arch रूफ, ये तीनों टाइप्स के क्या है, रूफ के प्रकार हैं, इनके बारे में हमें अच्छे से डील करना है, पढ़ना है। ठीक है, इसके बाद glossary of term of pitched roof यानी जो हमारा स्लोप रूफ है इसमें डिफरेंट टाइप्स के टर्म के बारे में हमें समझना है, यानी डेफिनेशंस देखेंगे कि बैटन क्या होते हैं, इप्स क्या होते हैं, फेसिया बोर्ड क्या होते हैं, गेबल क्या होते हैं बेटा, हिप क्या होते हैं, लैप क्या होते हैं, परलिन क्या होता है, राफ्टर क्या होते हैं, यानी डिफरेंट टाइप्स के valley, ridge, rain water gutter, anchorage, bolt के बारे में बेटा, यानी यहाँ पे डिफरेंट टाइप्स के हमारे जो ग्लोसरी ऑफ टर्म है इन डिफरेंट टाइप के टर्म के बारे में हमें समझना है। इस टर्म के अलावा अगर बात करें तो हम यहाँ पे रूफ ड्रेनेज के बारे में बात करेंगे, फिर फर्दर हम बात करेंगे कि रूफ ट्रीटमेंट ब्रिक कोबा के बारे में बात करेंगे। ठीक है, तो ये हमारा क्या है बेटा कि बेसिक बेसिक हमारा सिलेबस है जिसको हमें पढ़ना है अच्छे तरीके से। अब बात करते हैं यहाँ पे, स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर बेटा बिना टाइम वेस्ट किए। तो सबसे पहले बेटा बात करते हैं कि रूफ की जरूरत क्यों है, छतों की जरूरत क्यों है। क्योंकि जरूरत इसलिए है क्योंकि बाहर वातावरण में क्या होगा बेटा, जानते हैं कि बारिश होगी, धूप होगा, या जो बहुत सारे बाहर के एक्सटर्नल डस्ट होंगे वो हमें क्या होंगे कि हमारे बिल्डिंग्स के अंदर आएंगे। ठीक है, तो वहां पे हम रहने लायक नहीं है, जब तक अगर छत नहीं है तब तक हम उसको घर भी नहीं कह सकते। ठीक है, तो बेटा समझते हैं कि यहाँ पे नेसेसरी ऑफ यानी नेसेसिटी ऑफ roofs क्या है। ठीक है ना, तो हम बात करते हैं कि भवन निवासियों और मूल्यवान वस्तुओं, क्योंकि जानते हैं कि घरों, घरों के अंदर डिफरेंट टाइप्स के मूल्यवान वस्तु भी रखे जाते हैं। ठीक है, मूल्यवान वस्तुओं को वायुमंडलीय प्रकोप जैसे धूप से, वर्षा से, आंधी से, टेम्परेचर से, ठंड से, तेज वायु, ठीक है, आदि से बचाने के लिए कमरों के ऊपर जो स्थायी हम क्या करते हैं, आवरण देते हैं या कवर देते हैं, इसी को हम क्या कहते हैं, छत कहते हैं बेटा, ठीक है। छत के बगैर भवन भवन नहीं कहलाता। अगर छत ही नहीं है तो हम उसको भवन कैसे कह सकते हैं, ठीक है। यह पशुओं का बाढ़ ही रह जाता है, ठीक है। छत भवन का सबसे ऊपरी भाग होता है। आप लोग जानते हैं कि छत क्या होता है, सबसे टॉप मोस्ट क्या होता है, हमारा पार्ट होता है बिल्डिंग का। देखिए, to protect the building residents and valuable object, ठीक है, जो भी हमारे निवासी रह रहे हैं या जैसे हम कहाँ रह रहे हैं, हम लोग क्या है कि घरों में रहते हैं, इसके अलावा मूल्यवान सामान भी रखते हैं, तो उसको प्रोटेक्ट करने के लिए जो व्यवस्था की जाती है बॉटम लेयर पे, उसी को हम क्या कहते हैं, उसी को हम क्या कहते हैं, किसके नाम से जानते हैं, उसी को रूफ यानी छत के नाम से जाना जाता है, ठीक है। अगर बात करें यहाँ पे बेटा, to protect the building residents and valuable object from atmospheric influence like sunlight, rain, storm, heat, cold, strong wind, storm, etc., the permanent covering that is put over the rooms is called roof. इसी को बेटा हम क्या कहते हैं, रूफ के नाम से जानते हैं। देखिए रूफ क्या होता है कि अ बिल्डिंग विदाउट रूफ, यानी बिना रूफ के बिल्डिंग बिल्डिंग नहीं कहलाती है, ठीक है ना, is not called a building, it remains just a barn of animal, ठीक है। The roof is the upper most part of the building होती है। रूफ को जो हमारी छत होती है वो क्या होती है, बिल्डिंग की टॉप मोस्ट क्या होती है, लेयर होती है, ठीक है, या पार्ट होता है। चलिए, तो बेसिक हम लोगों ने बेटा यहाँ पे बात किया कि नेसेसिटी क्या है किसकी, रूफ की। अगर रूफ नहीं होगा तो हमारे जैसे धूप है, वर्षा है, आंधी है, कोई आ, हवा चल रही है तेज, इसके अलावा ताप है, ठंड है, इसके प्रकोप से हम इसकी नहीं बच पाएंगे, इसलिए हमारे क्या है कि हमें रूफ यानी छत की जरूरत पड़ती है। चलिए अब बात करते हैं क्लासिफिकेशन ऑफ रूफ। देखिए रूफ तीन टाइप के होते हैं बेटा। रूफ कितने टाइप्स के होते हैं, छत तीन टाइप्स के होते हैं। अब अगर बात करें यहाँ पे कि सर आप कह रहे हैं कि छत तीन टाइप्स के होते हैं तो कौन-कौन से होते हैं। देखिए अगर बात करें यहाँ पे रूफ के प्रकार, तो देखिए सबसे पहला क्या है, फ्लैट। देखिए सबसे पहला क्या है कि चपटा, यानी इस तरीके से क्या है बेटा कि बिल्कुल चपटा जो हमारा क्या होता है, जैसे हम लोगों के मोस्टली जो घरें होती हैं वहां पे क्या होता है, चपटा छत होता है।
बहुत जगह आपको देखने को मिलता है कहाँ पे, स्लोपी, यानी आप लोग क्या देखते हैं कि घरों का जो छत होता है, ठीक है ना, कुछ इस तरीके से बनाया जाता है। खासकर कहाँ पे, जहाँ पे हिली एरियाज है या जहाँ पे ज़्यादा कोल्ड एरिया है, कोल्ड वेदर होती है, वहाँ पे हम क्या करते हैं, इस तरीके से क्या करते हैं, स्लोपी रूफ को प्रयोग करते हैं। बहुत जगह बेटा आप लोग जाते होंगे घूमने, वहाँ पे भी देखे होंगे, ठीक है ना, हिस्टोरिकल प्लेसेस में आपको देखने को मिलता है कि जो हमारी छतें होती हैं वो कैसी होती हैं, कुछ इस तरीके से होती हैं, यानी गुंबद टाइप की होती हैं, ठीक है। तो तीन टाइप्स के छतों को देखने को ज़्यादा मिलता है और इन्हीं के आधार पे हम क्या करते हैं, इनको क्लासिफाई करेंगे डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के हमारे जो होते हैं क्लासिफिकेशन ऑफ रूफ की अगर हम बात करें तो तीन टाइप से यहाँ पे हम बात करेंगे, ठीक है। जब फ्लैट होगा, ठीक है ना, कुछ इस तरीके से स्लोपी बोल देंगे रूफ, और इस तरीके से होगा तो इसको हम क्या कहेंगे, इसको हम कह देंगे डोम, या फिर इसी को हम क्या कहते हैं, डोम या गुंबद छत के नाम से जाना जाता है, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं वन बाय वन एक एक के बारे में, वन बाय वन एक एक के बारे में समझते हैं। समतल या चपटी छत, फ्लैट या फिर टेरेस रूफ, ठीक है, इसी को बोलते हैं। दूसरा पीस्ड और स्लोपी रूफ, तीसरा क्या है बेटा, गुंबद या डोम रूफ, ठीक है ना। तो ये तीन टाइप्स के हमारे बेसिक क्या हो गए, हमारे रूफ हो गए। बेटा ये इंपॉर्टेंट भी है, इस ये क्या है आपके एग्जाम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट भी है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अब देखिए फ्लैट रूफ किसको कहेंगे, ध्यान से समझेंगे बेटा। हमने क्या कहा कि फ्लैट रूफ, तो फ्लैट रूफ क्या मतलब है कि यहाँ पे जैसा कि नाम से ही पता है, स्पष्ट है कि ये छतें चपटी होती हैं, फ्लैट होती हैं, अर्थात इनके ऊपर व नीचे की सतह क्या होती है, चपटी होती है या समतल होती है। मैदानी क्षेत्रों में साधारणतः बेटा जो नॉर्मली अगर यूज की बात किया जाए तो फ्लैट रूफ ही ज्यादा देखने को मिलता है, ठीक है। तो ये क्षेत्रों में साधारणतः चपटी छतों का ही प्रयोग किया जाता है, ठीक है। चपटी छतों के बहुत से प्रकार होते हैं जिनमें कुछ मुख्य प्रचलित प्रकार होते हैं। देखिए बेटा फ्लैट में भी डिफरेंट टाइप्स के हमारे क्या है कि रूफ होती हैं। जैसे अगर बात करें यहाँ पे कड़ी व टाइलों की छत, दूसरा जैक डॉट छत, फिर उसके बाद पत्थर की पट्टियों का छत, प्रबलित सीमेंट कंक्रीट। देखिए बेटा सबसे ज्यादा जो यूज किया जाता है कौन सा किया जाता है, सबसे ज्यादा जो छत यूज किया जाता है वो RCC की छतें को ही प्रयोग किया जाता है, इसलिए बेटा ये इंपॉर्टेंट भी है, ठीक है। RCC की छत हो गई, फिर रेनफोर्स्ड ब्रिक की छत, यानी डिफरेंट टाइप्स के जो हमारी फ्लैट रूफ होती है उसमें भी हम क्या कर सकते हैं, डिफरेंट टाइप्स के मटेरियल के आधार पे हम यहाँ पे क्लासिफाई कर सकते हैं, इसमें ये सारी रूफें प्रयोग की जाती हैं, ठीक है। इनके बारे में बेटा हम आगे चल के फिर वन बाय वन क्या करेंगे, डिटेल में स्टडी करने वाले हैं। चलिए अब बात करेंगे फ्लैट रूफ, ठीक है। पहला हम लोगों ने क्या देखा, पहला अगर बात करें तो हमने चपटी या समतल छतों की बात कर रहे थे, इसमें बेटा क्या है, इंग्लिश वर्जन है, ठीक है ना। तो as is clear from the name, यानी नाम से ही क्लियर है कि these roofs are flat, ये रूफें कैसी होती हैं, फ्लैट होती हैं। That is their top and bottom surface are flat, top और बॉटम कैसा होता है, समतल होता है, फ्लैट होता है। Generally flat roofs are used in plain area, जहां पे प्लेन एरियाज होते हैं, समतल भूमि होती है, वहां पे हम क्या करते हैं, ज्यादा यूज करते हैं। बेटा सबसे ज्यादा आपको जो देखने को मिलता है वो प्लेन रूफ ही या फ्लैट रूफ ही देखने को हमें मिलता है। स्पेशल केसेस में हम या तो डोम का प्रयोग करते हैं, डोम, अ, रूफ की प्रयोग करते हैं, या फिर दूसरा अगर हम बात करें स्लोप, या फिर हम उसी को ट्रस रूफ को यूज करते हैं। लेकिन ज्यादातर जो यूज किया जाता है फ्लैट किया जाता है, ठीक है। ये क्या होते हैं, पीस्ड एंड टाइल्ड जो है रूफ होते हैं। Jack arch roof, stone slab roof, reinforce cement concrete यानी RCC के रूफ हो गए, या फिर रेनफोर्स ब्रिक्स रूफ, इसमें क्या होते हैं, इतने टाइप्स के रूफ इसमें बनाए जा सकते हैं फ्लैट रूफ के अंदर। चलिए अब बात करते हैं यहाँ पे, अब बात करते हैं यहाँ पे ढाल छतें यानी पीस्ड या स्लोपिंग रूफ की, ठीक है। यहाँ पे, यहाँ पे हम किसकी बात करेंगे कि इस तरीके से जो हमारी स्लोपिंग रूफ हो गई, तो हम क्या कर रहे हैं कि स्लोपिंग रूफ का प्रयोग कहाँ पे करते हैं, जहाँ पे ज़्यादा बारिश होती है, जहाँ पे ज़्यादा वर्षा होती है, जहाँ पे यानी, अ, बात करें बर्फ गिरती है, तो वहाँ पे हम क्या करेंगे, इसका प्रयोग का करते हैं, ठीक है, या इंडस्ट्री वगैरह में करते हैं। इन छतों की सतह ढालदार होती है। आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पे क्या है, ढालदार है, स्लोपी है। ये छतें ऐसे क्षेत्रों में जहां अधिक वर्षा होती है, मैंने बताया कि जहां पे ज्यादा एक्सेस अमाउंट में बारिश होती है या फिर बर्फ गिरती है, ठीक है, पड़ती हो, उपयुक्त रहती है। ऐसी छत बनाने के लिए पहले एक फ्रेम जिसे ट्रस या कैंची कहते हैं बनाया जाता है। आप लोगों ने देखा होगा कि इस तरीके से स्ट्रक्चर्स आपको रेलवे स्टेशंस पे भी मिल जाते हैं, ठीक है ना। इस तरीके से क्या होती है, ट्रस का प्रयोग करके जो स्लैब बनाया जाता है, रूफ बनाया जाता है, वो इंडियन रेलवे पे आप देख पाते हैं, रेलवे स्टेशंस वगैरह पे। तो यहाँ पे क्या है कि अगर ऐसा बनाना है तो ऐसी छत बनाने के लिए यानी स्लोपी छत बनाने के लिए एक फ्रेम जिसे ट्रस या, ठीक है ना, ट्रस या कैंची के नाम से ब-, अ, कहते हैं, बनाया जाता है। और इस कैंची के ऊपर उपयुक्त प्रकार की छत आवरण यानी यहाँ पे रूफ कवरिंग किया जाता है। वो रूफ कवरिंग किसी भी चीज़ का हो सकता है, हो सकता है प्लास्टिक मटेरियल का हो सकता है, वहाँ पे हो सकता है जीआई सीट हो सकती है, वहाँ पे सीमेंट की क्या हो सकती है, जैसे आप लोग जानते हैं कि वहाँ पे सीमेंट कंक्रीट की कवर हो सकती है, यानी डिफरेंट टाइप्स के यहाँ पे हम क्या करते हैं, रूफ कवरिंग बिछाकर छत को तैयार कर लिया जाता है। छत आवरण के पदार्थ के पदार्थ घास फूस से लेकर जस्तीकृत यानी जीआई गैल्वनाइज्ड आयरन की चादरों तक कई प्रकार के होते हैं, डिफरेंट टाइप्स के होते हैं बेटा। ये छतें बड़े पाटों के यानी स्पॉन्स के लिए अधिक उपयुक्त रहती हैं। जहां पे ज्यादा ज्यादा स्पैन्स के हमें क्या बनाने हैं, छत बनाने हैं, वहां पे ये ज्यादा इकोनॉमिकल होते हैं। इस कारण इंडस्ट्री यानी औद्योगिक जल या फिर बर्फ एकत्रित भवनों व सिनेमा हॉलों आदि बड़े बड़े पाटों होते हैं के लिए ये छतें बहुत उपयुक्त रहती हैं। आप लोगों ने देखा होगा कि कोई कंपनी वगैरह होती है तो वहाँ पे RCC की नहीं देखने को मिलती, फ्लैट हमें छत। वहाँ पे आप लोगों ने देखा होगा कि वहाँ पे ट्रस की यानी ट्रस के मेंबर तैयार किए जाते हैं, फ्रेम तैयार किए जाते हैं, उसके बाद उसके ऊपर क्या किया जाता है, सीट चढ़ा दिया जाता है या प्लास्टिक की सीट वहाँ पे कवरिंग कर दिया जाता है। तो ये आप लोगों ने ज़्यादा देखा होगा। तो वो क्यों किया जाता है, तो इसका प्रयोग वहाँ पे किया जाता है जहाँ पे स्पैन जो होते हैं वो बड़े-बड़े होते हैं। तो वहाँ पे हम यूज करने वाले हैं क्या, वहाँ पे यूज करने वाले हैं हम स्लोपी, हमारे क्या है, स्लोपी रूफ का प्रयोग करने वाले हैं, ठीक है। तो स्लोपी रूफ में डिफरेंट टाइप्स के मटेरियल के आधार पे हम यहाँ पे क्लासिफाई कर सकते हैं, ठीक है ना। घास फूस से लेकर जीआई सीट तक का प्रयोग किया जाता है। ये छतें बड़े पार्टों के लिए, स्पैन्स के लिए अधिक उपयुक्त रहती हैं। इस कारण इंडस्ट्री में हमने बताया कि यानी औद्योगिक जलों के लिए या फिर बर्फ एकत्रित भवनों व सिनेमा हॉल आदि के लिए बड़े-बड़े पार्ट होते हैं के लिए ये छतें बहुत उपयुक्त होती हैं। पहाड़ी क्षेत्र में आवासीय भवनों की सबसे ऊपर की मंजिल की छतें ढालू ही बनाई जाती है ताकि उस पर वर्षा का जल एवं बर्फ एकत्रित न हो पाए, ठीक है। पहाड़ी एरिया में, हिलीज एरिया में बेटा पे अगर हमें मान लेते हैं कि तीन फ्लोर तक जाना है, थर्ड फ्लोर तक, तो पहला, दूसरा, तीसरा हम क्या करेंगे, दूसरा तक कैसा बनाएंगे, फ्लैट बना लेंगे, लेकिन तीसरा को हम कैसा बनाएंगे, उसको हम कैसा बना देंगे, स्लोपी बनाते हैं, स्लोपी रूफ बनाते हैं, ताकि उसके ऊपर जो भी बर्फ आएगा, वाटर आएगा, वो क्या होगा, आसानी से बाहर चला जाएगा, ठीक है, छत के ऊपर नहीं रुकेगा। तो इसके पॉइंट ऑफ व्यू से हम क्या करते हैं कि डिफरेंट टाइप्स के उपयोग के आधार पे, ठीक है ना, डिफरेंट टाइप्स के एरियाज कहाँ पे हम बना रहे हैं उसके आधार पे निर्धारित किया जाता है कि किस टाइप्स के हमें रूफ को प्रयोग करना है, ठीक है ना, छतों का प्रयोग करना है। चलिए, तो ये हम लोगों ने किसके बारे में बात किया, पीस्ड या स्लोपिंग रूफ के बारे में बात किया। देखिए बेटा, पीस्ड या फिर स्लोपिंग रूफ की अगर हम बात करें तो the surface of these roofs is sloping. देखिए नाम ही से पता चल रहा है, स्लोपिंग रूफ का मतलब ही क्या है कि यहाँ पे स्लोप हमें देखने को मिलेगा, ठीक है।
स्लोपिंग होता है। These roofs are suitable, कहाँ पे सुटेबल होते हैं, in area where there is heavy rainfall. देखिए जहां पे हैवी रेनफॉल हो रही है या फिर जहां पे हैवी स्नोफॉल हो रही है वहां पे इसका प्रयोग किया जाता है। To make such a roof, इस तरीके से अगर हम क्या बना रहे हैं, छतों को जब बनाते हैं तो first a frame called a scissor या फिर इसी को ट्रस को हम क्या करते हैं बेटा, बनाते हैं, एक ट्रस को बनाते हैं, ठीक है। And the roof is prepared, फिर हम क्या करते हैं, छत को प्रिपेयर्ड किया जाता है by laying a suitable type of roof covering. एक सुटेबल टाइप्स के रूफ से क्या किया जाता है, जो फ्रेम है उसके ऊपर हम कवरिंग कर देते हैं, वो क्या कर देते हैं, कवरिंग कर देते हैं, ठीक है, टॉप पे। Roof covering material range from, ठीक है ना, घास से लेके गैल्वेनाइज्ड यानी जीआई सीट तक हम क्या करते हैं, प्रयोग कर लेते हैं। उसके बाद these roofs are more suitable, ये कहाँ पे सुटेबल होते हैं, लार्ज एरिया के लिए। ध्यान समझेंगे, लार्ज यानी स्पैन अगर बात करें, लार्जर स्पैन यानी बड़े-बड़े जहाँ पे स्पैन है वहां पे हमें स्लोपी roofs ही बनाने पड़ते हैं, ठीक है। For this reason these roofs are very suitable for industrial water. ध्यान देंगे यहाँ पे इंडस्ट्रियल वाटर के लिए एंड स्नो जहां पे कलेक्टिंग होती है, बर्फ इकट्ठा होता है, वहां पे इसको यूज किया जाता है। इसके अलावा सिनेमा हॉल वगैरह में भी आए देखने को मिलता है, ठीक है। यहाँ पे अगर बात करें कि in hilly areas the roof of the top floor of residential building is made sloping so that rain water and snow do not collect on it. अगर हिली एरियाज है तो वहां पे सबसे जो टॉप वाला हमारा फ्लोर होगा उसकी जो छत होगी उसको हम कैसा बनाते हैं, स्लोपी बनाते हैं, पिच्ड हम क्या करते हैं, रूफ को बनाते हैं। चलिए अब आगे बात करते हैं। देखिए अब देखिए हमने बात किया किसकी, स्लोपी रूफ की। तो स्लोपी रूफ में भी डिफरेंट टाइप्स के हम क्या करते हैं, स्लोपी रूफ में डिफरेंट टाइप्स के रूफ को हम बनाते हैं, ठीक है, स्लोपी रूफ में। तो जैसे अगर बात करें एकल पार्श्व ढालू छत या फिर बरामदा छत यानी सिंगल साइड स्लोपिंग रूफ या फिर बैरंडा रूम, ठीक है, रूफ। दूसरा द्विपाखी यानी गेबल रूफ, तीसरा पीस्ड गेबल रूफ, फिर कॉलर बीम रूफ, फिर मिड स्लंग या फिर queen post सीजर रूफ, फिर इसके बाद शेप्ड सीजर रूफ। यानी इतने टाइप्स के क्या आते हैं, ये सारे के सारे जो रूफ हैं ये कौन सी कैटेगरी में आते हैं, सारे के सारे हमारे स्लोपी या फिर पीस्ड रूफ हैं, ठीक है, उसी के ये प्रकार हैं। इनके बारे में भी वन बाय वन हम क्या करेंगे नेक्स्ट स्लाइड में पढ़ेंगे।
चलिए फिर बात करते हैं तीसरे कौन सा है, गुंबद। तीसरा जो हमारा यहाँ पे है वो क्या है, गुंबद, ठीक है। तीसरा जो हम यहाँ पे देखने वाले हैं वो कैसा देखने वाले हैं, गुंबद टाइप का क्या हमारा रूफ यानी छत। आप लोगों ने देखा होगा कि गुंबद का मतलब क्या है, कुछ इस तरीके से छतों को ढाला जाता है, ठीक है, इस तरीके से क्या किया जाता है, गुंबद को ढाला जाता है, ठीक है। चलिए, गुंबददार छतें आकार में गोल होती हैं। बेटा कैसी होती हैं, ये आकार में गोल होती हैं, ठीक है ना। ये छतें सामान्यतः स्मारक भवनों यानी जो हमारे क्या है स्मारक भवन होते हैं, या फिर ऐतिहासिक जो बिल्डिंग होती है या भवन होते हैं, धार्मिक भवनों तथा विशाल सभा भवनों आदि के लिए प्रयोग किए जाते हैं। ये बेटा स्पेशल केस में जहां पे ध्यान से समझेंगे यूज कहाँ किया जा रहा है, यूज किया जा रहा है इसको स्मारक भवनों में, ठीक है, कोई स्मारक है, कोई हिस्टोरिकल बिल्डिंग है वहां पे, कोई रिलीजियस यानी धार्मिक भवन है वहां पे, और जहां पे विशाल असेंबली भवन है वहां पे हम इसका प्रयोग किया करते हैं, किसका, डोम यानी ये हमारा गुंबद का प्रयोग करते हैं, ठीक है, छत का प्रयोग करते हैं, आदि के लिए ही प्रयोग की जाती है। आजकल इनका प्रचलन काफी कम हो गया है, इनका निर्माण कठिन व जोखिम युक्त होता है। बेटा आज के टाइम में ना अगर आप लोग देखते होंगे कि गुंबद वाला जो हमारा छत होता है वो बहुत कम उसका प्रचलन हो गया है, क्योंकि ये काफी जोखिम भरा भी होता है और ये बनाना आसान नहीं होता। हर इसके लिए क्या होते हैं, ट्रेंड मिस्त्री की जरूरत पड़ती है और लेबर मजदूर की जरूरत पड़ती है। तो इसको हम हर एक जगह, ठीक है, देखिए तो इसको हम हर एक जगह क्या कर सकते हैं, यूज नहीं कर सकते हैं, स्पेशल केस में यूज करते हैं। कोई स्मारक हो गया, हिस्टोरिकल बिल्डिंग हो गई, कोई असेंबली हो गई, या फिर हम क्या बात कर रहे थे यहाँ पे, कोई असेंबली वगैरह हो गई तो वहां पे इसका प्रयोग कर लेते हैं। इसका बनाना, निर्माण करना बहुत कठिन होता है और ये जोखिमपूर्ण होते हैं, यानी ये क्या होते हैं, वहां पे दुर्घटनाएं भी हो सकती हैं, इस तरीके का यहाँ पे क्या होता है, डर बना रहता है। तो the domed roof are round in shape, ये कैसे होती है, राउंड इन शेप होती हैं। These roofs are generally used for memorial buildings, memorial building में यूज की जाती हैं। इसके बाद हिस्टोरिकल बिल्डिंग में प्रयोग की जाती हैं, रिलीजियस बिल्डिंग में प्रयोग की जाती हैं, ठीक है, रिलीजियस बिल्डिंग में आपको देखने को मिलेगा। और जहां पे लार्ज असेंबली है, बिल्डिंग है, वहां पे हमें कौन सा छत देखने को मिलता है, रूफ देखने को मिलता है, वहां पे हमें डोम या फिर इसी को डोम से या फिर गुंबद वाला छत हम देखने को मिलता है, ठीक है। नाउडेज यानी आजकल दियर प्रिविलेंस हैज रिड्यूस, ठीक है ना, इसका प्रचलन काफी रिड्यूस हो गया है considerable. Their construction is difficult and risky, ये बनाने में कैसे होते हैं, रिस्की होते हैं। चलिए अब देखिए यहाँ पे डिफरेंट टाइप्स के अब हम बात करने वाले हैं ग्लोसरी ऑफ टर्म के बारे में, यानी सबसे ज्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज अब स्टार्ट हो चुकी है हमारे इस पार्टिकुलर चैप्टर में, चैप्टर नंबर 9 में, जिसमें हम roofs के बारे में देखें। हमने तीन टाइप्स के रूफ को क्लासिफाई किया। पहला हम लोगों ने देखा फ्लैट roofs, दूसरा हम लोगों ने देखा पीच्ड या स्लोपी रूफ, तीसरा हम लोगों ने देखा क्या डोम, या फिर उसी को हम क्या बोल रहे थे, हम उसको इस तरीके से बनाते हैं, ठीक है ना। तो उसी को हमने क्या कहा कि गुंबद या फिर डोम्स के नाम से जानते हैं। चलिए अब यहाँ पे कुछ ग्लोसरी ऑफ टर्म के बारे में देखेंगे। ग्लोसरी ऑफ टर्म का मतलब सर कि जब हम छत को बनाते हैं, खासकर किसकी बात कर रहे हैं, पीज्ड, यानी जो स्लोप हम बनाते हैं, स्लोपी, जिसको हम arch रूफ कह रहे हैं, इसमें डिफरेंट टाइप्स के टर्म को यूज किया जाता है। कौन-कौन से टर्म है इसके बारे में समझते हैं, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा, ये आपके प्रीवियस ईयर में ये पूछा भी गया है, ठीक है ना। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए सबसे पहले बात करते हैं कि बेटन क्या होते हैं, ठीक है ना। देखिए बेटन क्या होते हैं, आपको फिगर के थ्रू यहाँ पे भी समझाया जाएगा और यहाँ पे थ्योरी के द्वारा भी देखते हैं कि क्या होता है। देखिए लकड़ी की चपटी लंबी पट्टियों को बेटन कहते हैं। किसको कहते हैं सर? हमने कहा लकड़ी की चपटी लंबी पट्टियों को बेटन कहते हैं, ठीक है ना। देख पा रहे हैं आप यहाँ पे लकड़ी की ये क्या है, चपटी, इस तरीके से ये क्या है, यहाँ पे देख पा रहे हैं ये क्या है, हमारी लकड़ी की इस तरीके से मेंबर बनाई जाती है, इसी को हम क्या कह रहे हैं, बेटन के नाम से जानते हैं, ठीक है। यहां से आप देख पा रहे हैं फिगर में, आप देखिए बेटन ये क्या है हमारा, ये लकड़ी की क्या है, चपटी लकड़ी है, इसी को हम क्या कह रहे हैं, बेटन कहते हैं। यह कॉमन राफ्टर के ऊपर, ध्यान से समझेंगे बेटा, इसको क्या किया जाता है, जो हमारे कॉमन राफ्टर के ऊपर तथा इसके लंबवत पास-पास अथवा सटाकर लगाए जाते हैं ताकि छत की जो गैप है कम हो जाए और स्लेट अथवा टाइलों को पर्याप्त आधार मिल जाए, ठीक है। इसको कहा, इसका मतलब क्या है बेटा, अगर आप समझे बेटन का मतलब, तो सर आप ये कह रहे हैं कि ये लकड़ी की एक चपटी लंबी पट्टी को बेटन कहते हैं, ठीक है। इसके बाद अगर हम बात करें इसको, तो इसको क्यों किया जाता है यूज, इसको इसलिए यूज किया जाता है कि ताकि क्या है कि ये क्या है, टाइलों को एक पर्याप्त बेस भी प्रोवाइड करेगा, और दूसरी बात ये क्या करता है कि ये कॉमन जो रॉफ्टर के ऊपर तथा इसके लंबवत जो आसपास की जो गैप है ना, अथवा सटाकर लगाए जाते हैं ताकि छत की जो गैप है उसको रिड्यूस करने के लिए क्या किया जाता है, बैटन को लगाया जाता है, ठीक है। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि ये हमारा क्या है, ये देखिए टाइल्स है ना, इसी के ऊपर टाइल्स लगाया जाता है। देखिए ये इस तरीके से टाइल्स के लिए एक बेस भी मिल जाता है। यहाँ पे क्या है, ये लकड़ी का इस तरीके का बेटन है, यानी लकड़ी का ये क्या है, टुकड़ा है, इस तरीके से बनाया गया है।
इसीलिए हम यहाँ पे कह रहे हैं कि हम किसकी बात कर रहे थे, बेटन की बात कर रहे थे। तो बेटन क्या है, एक तरह से लकड़ी लंबी का, यानी ये क्या है, एक चपटी लंबी पट्टी को बेटन के नाम से जाना जाता है, ठीक है। देखिए अब अगर बात करें कि flat long strip of wood are called battens, these are install किया जाता है क्लोज और adjacent to the common rafter and the perpendicular, ठीक है, to it so that the gap in the roof is reduce and the slate और टाइल्स गेट एडिक्वेट सपोर्ट। जो हमारी टाइल्स होती हैं उनको क्या मिल जाता है, एक सपोर्ट मिल जाता है, ठीक है। चलिए इसके बाद आता है गेबल एंड। देखिए गेबल एंड क्या है, ध्यान से अगर आप देखेंगे यहाँ पे तो गेबल एंड क्या है, अगर आप देखेंगे ध्यान से तो ये वाला जो हमारा, देखिए ये क्या है हमारे, ये डिफरेंट टाइप्स के, ये हमारे क्या है, स्लोपी रूफ है। ये वाला आप देख पा रहे हैं कि गेबल एंड हम किसको कह रहे हैं, गेबल एंड ये वाला जो पोर्शन है, ये वाला, ये वाला जो पार्ट है, इसको हम क्या कह रहे हैं, गेबल एंड कह रहे हैं। गेबल एंड हम किसको कह रहे हैं सर, ये आप देख पा रहे हैं कि ये वाला जो फेस है हमारा, इस साइड वाला, यहां से लेके ये वाला, इस तरीके से ये वाला जो फेस है इसके अंदर वाला, इसको हम क्या कह रहे हैं सर, गेबल एंड कह रहे हैं, ठीक है। ये वाला जो हमारा क्या है, ये वाला फेस है, इसको हम क्या कह रहे हैं, इसी को गेबल एंड के नाम से जाना जाता है। इसको समझते हैं कि इसको हम कैसे डिफाइन करेंगे, देन ज्यादा समझ में आएगा, ठीक है। फिर एक बार बात करेंगे गेबल एंड की। देखिए ढालू छत की साइड दीवार यानी कैंची के समांतर की ऊपरी त्रिकोणी ऊर्ध्वाधर फलक को क्या कहते हैं, गेबल सिरा कहते हैं, ठीक है। हमने क्या कहा कि छत ढालू की जो साइड वाली दीवार है कि ऊपरी त्रिकोणी ऊर्ध्वाधर, देखिए त्रिकोणी है ना, इस तरीके से त्रिकोणी जो हमारी वर्टिकल फेस होती है, ये जो हमारी फेस है ये वाली, इसी फेस को हम क्या कहते हैं, इसी को गेबल एंड कहते हैं, ठीक है। अब बात करें बेटा, आपके जो भी डाउट है वो लास्ट के पांच मिनट में आप पूछ लीजिएगा, ठीक है ना। आपके जो भी डाउट है वो लास्ट के पांच मिनट में आप पूछ लेंगे, बीच में डिस्टर्ब नहीं करेंगे। बेटा पीडीएफ आपको मिल जाएगी टेलीग्राम पे, Gtech poly Telegram पे मिल जाएगी। चलिए तो हमने क्या बात कर रहे हैं, गेबल एंड की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो हमने यही देखा कि ढालू छत की साइड दीवार की ऊपरी त्रिकोणी ऊर्ध्वाधर यानी वर्टिकल जो हमारी ये फेस है, ये जो हमारी फेस है वर्टिकल वाली, इसी को हम किसके नाम से जानते हैं, ये वाला जो पोर्शन है इसी को हम किसके नाम से जानते हैं, गेबल एंड के नाम से जानते हैं, ठीक है। यहाँ पे आप अच्छे तरीके से देख पा रहे होंगे कि गेबल एंड, इसको ये वाला जो पार्ट है इसी को हम क्या कह रहे हैं, गेबल एंड के नाम से जानते हैं, ठीक है। ये क्या है, जब यह फलक ढालू हो और सीटों से पाटी गई हो तो इसे क्या कहते हैं, हीप्ड एंड भी कहते हैं। ध्यान से समझेंगे, हमने क्या कहा कि जब यह फलक ढालू हो, ये वाला फेस क्या है, ढालू हो यानी स्लोपी हो, और सीटों के द्वारा यानी इसके ऊपर सीट अगर चढ़ाई गई है तो उसको हम हीप्ड एंड के नाम से जानते हैं। चलिए, the upper triangular vertical face, the upper triangular vertical face, ये वाला जो है इसी को हम गेबल एंड के नाम से जानते हैं, ठीक है। Of the of the side wall of sloping roof, यानी जो क्या है parallel to the scissor, is called the gable end. When this face is sloping, या जब इसी फेस को क्या किया जाता है, ये वाला जो गेबल एंड है इसको स्लोप कर दिया जाता है, यानी इसमें ढाल दे दिया जाता है, और ऊपर से क्या किया जाता है, ऊपर से इसको सीट के द्वारा पाट दिया जाता है। हम क्या कह रहे हैं कि सर गेबल एंड को स्लोपी कर दो, स्लोप दे दो, और ऊपर से सीट के द्वारा उसको क्या करो, ढाक दो, यानी उसको बंद कर दो, तो फिर वो क्या बन जाएगा, उसी को हम हिप्ड एंड के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो and covered with sheet it is called heaped end, इसको हीप्ड एंड के नाम से जानते हैं। चलिए अब बात करते हैं किसकी, इफ्स की। देखिए इफ्स क्या है, अगर आप यहां पे ध्यान देंगे, ध्यान से समझेंगे, आप देख पा रहे होंगे कि इफ्स किसको कहते हैं। देखिए यहां से आके ये इस तरीके से ये वाला जो हमारा क्या है, ये वाला पोर्शन है, इसको इफ्स के नाम से जानते हैं, ठीक है। इसको हम किसके नाम से जानते हैं, इफ्स के नाम से जानते हैं। देखिए ढालू छत का निचला क्षैतिज किनारा, जो ढालू छत है, ये देख रहे हैं ना, ढालू छत है, इसमें स्लोपी है, तो इसका जो निचला वाला किनारा है, ये वाला जो किनारा है, निचला किनारा यही है, ऊपर वाला किनारा तो ये है, ठीक है, नीचे वाला ये है। तो हम किसकी बात कर रहे हैं, नीचे वाले की। तो ढालू छत का जो निचला किनारा है, ठीक है, ये वाला किनारा, ये वाला जो रेड आप देख पा रहे हैं, ढालू छत का निचला क्षैतिज किनारा जो प्रायः आलंब से कुछ बाहर बढ़ा रहता है, ठीक है। जैसे ये क्या है कि जैसे ये वॉल है, तो वॉल से आप लोगों ने देखा होगा कि थोड़ा सा क्या किया जाता है, सीट वगैरह को बाहर निकाला जाता है। आप लोगों ने देखा होगा कि जब आपका घर, घरों पे क्या किया जाता है, सीट का कवर किया जाता है, तो जो दीवार से थोड़ा सा बाहर निकाला जाता है, तो दीवार से जो बाहर निकला हुआ क्या होगा, जो हमारा क्या होगा, ये वाला क्या होगा, हॉरिजॉन्टल, यानी बात करें यहाँ पे तो जो हमारा क्षैतिज यानी हॉरिजॉन्टल जो ये सिरा होगा इसी को इब्स के नाम से जाना जाता है, ठीक है। इसी को किसके नाम से जाना जाता है, इब्स के नाम से जाना जाता है। इस पर इब्स पटरा लगाकर छत गटर लगाया जाता है, ठीक है। तो इब्स किसको कहते हैं कि सर स्लोप, स्लोपी जो छत होती है इसका जो आउटर वाला क्या होता है, ये किनारा होता है जो दीवार से थोड़ा सा बाहर निकालते हैं, ठीक है, डेढ़ से दो फीट बाहर निकाल दिया जाता है, तो उसी के जो किनारा होगा उसी को इब्स के नाम से जाना जाता है। चलिए, the lower horizontal edge, the lower horizontal edge, ठीक है, of a sloping roof which usually extends somewhat beyond the support, यानी वॉल से क्या किया जाता है, इसको बाहर निकाल दिया जाता है, इसी को इब्स के नाम से जाना जाता है। इब्स जो बोर्ड होते हैं are placed on it and roofing and gutters are install. क्या किया जाता है, रूफिंग के लिए यहाँ पे प्लेस्ड किया जाता है एंड रूफिंग एंड गटर्स क्या होते हैं, इसी के अंदर इंस्टॉल किए जाते हैं, ठीक है। तो बेसिकली जो इब्स है आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि जैसे मान लीजिए कि ये हमारी क्या है, छत है, छत का जो क्या होगा इस तरीके से स्लोप होगा, तो ये जो मान लेते हैं यहाँ तक वॉल है, वॉल के बाहर ये जो निकला हुआ पोर्शन है इसका जो हॉरिजॉन्टल किनारा है, इसी हॉरिजॉन्टल किनारे को हम क्या कहते हैं, इब्स के नाम से जानते हैं। चलिए अब देखिए इब्स बोर्ड या, ठीक है, फैस्किया, देखिए यहां पे ध्यान से समझेंगे, फेसिया यानी इब्स बोर्ड या फेसिया क्या होती है, इब्स के साथ छत की लंबाई के समांतर, छत की लंबाई के समांतर लकड़ी या इस्पात की पतली पट्टी लगाई जाती है, ठीक है, लगाई जाती है। हमने क्या कहा कि यानी इब्स के साथ छत की लंबाई के समांतर लकड़ी या इस्पात, इस्पात की यानी स्टील्स की क्या होती है, मटेरियल्स की पत्ती लगाई जाती है पतली सी, और इसे ही हम क्या कहते हैं, इब्स बोर्ड या फिर फेसिया के नाम से जाना जाता है, ठीक है। इस बोर्ड के साथ गटर लगाया जाता है, छत से बहता हुआ वर्षा जल गटर में आकर गिरता है, जहां से यह पानी डाउन पाइप, आप लोगों ने देखा होगा कि जहां पे सारा कलेक्ट होता है हमारा वाटर का पानी, जैसे रेन हुआ तो उसके बाद क्या होता है कि जो पानी इकट्ठा होता है छत का, उसको एक पाइप के द्वारा हम क्या करते हैं, जिसको उस पाइप को हम डाउन पाइप कहते हैं, इसके द्वारा पानी को बाहर निकाल लिया जाता है, ठीक है। तो जहां से क्या किया जाता है कि जहां से यह पानी डाउन पाइप के द्वारा, द्वारा नीचे भूमि पर उतार लिया जाता है आसानी से, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं क्या, along the eaves, along the eaves, eaves के along a thin strip of wood और steel is placed parallel to the, क्या किया जाता है, पैरेलल किया जाता है लेंथ के, जो लेंथ यानी छत का जो है लेंथ उसी के पैरेलल इसको ब-, अ, बिठाया जाता है, which is called eaves board, इसी को इव्स बोर्ड के नाम से जानते हैं। हमने क्या कहा कि ये देखिए इव्स है, ये हमारा, हमने इव्स तो जान गया कि इव्स क्या होता है। अब इसी की जो हमारा सीट है उसी के नीचे हम क्या कर रहे हैं, हॉरिजॉन्टल डायरेक्शंस में यानी लंबाई के डायरेक्शंस में क्या कर रहे हैं, एक सीट को प्रोवाइड करा रहे हैं। इस सीट को ही हम क्या कर रहे हैं, जो सीट्स को प्रोवाइड करा रहे हैं उसी सीट को इव्स बोर्ड के नाम से या फिर फेसिया के नाम से हम जानते हैं, ठीक है। The rain water flowing from the roof fall into the gutter from where this water is taken down to the ground through a down pipe, ठीक है। तो इसी को हम इव्स बोर्ड या फेसिया के नाम से जानते हैं। चलिए इसके बाद आता है बेटा परलिन। अब देखिए परलिन क्या होता है, ठीक है। अगर हम बात करें यहाँ पे परलिन की, तो परलिन क्या होते हैं, ठीक है। अगर हम बात करें यहाँ पे परलिन की, तो परलिन हमारे क्या होते हैं स्ट्रक्चर्स में। अब यहाँ पे देखिए परलिन के बारे में, एक कैंची यानी ट्रस को दूसरी कैंची से जकड़ने के लिए तथा चादरों को उचित सहारा देने के लिए, ध्यान से समझेंगे बेटा, हमने क्या कहा कि एक कैंची यानी ट्रस को दूसरी यानी ट्रस से जकड़ने के लिए, एक ट्रस, ट्रस क्या है बेटा, हमने बताया था इस तरीके का जो मेंबर होता है उसको हम क्या कहते हैं, ट्रस होते हैं, ठीक है ना। तो इस ट्रस को हम क्या कर रहे हैं कि एक ट्रस को दूसरी ट्रस से जकड़ने के लिए, बांधने के लिए, ठीक है ना, तथा चादर को उचित सहारा देने के लिए, इसके ऊपर जो कवरिंग करते हैं उसको सहारा देने के लिए हम क्या करते हैं, जो अनेक अवयव रिज के समांतर तथा मुख्य राफ्टर के ऊपर लगाए जाते हैं उनको हम क्या कहते हैं, राफ्टर, या उसको हम परलिन के नाम से जानते हैं। परलिन की लंबाई छत की लंबाई के बराबर होती है। परलिन की जो लंबाई होती है वो छत की लंबाई के बराबर होती है। छत चादरें इन्हीं परलिन पर जड़ी रहती हैं। देखिए हमने क्या कहा कि आप एक स्ट्रक्चर बनाइए, ठीक है, स्ट्रक्चर्स का मतलब क्या है, आप एक ट्रस बनाइए, ठीक है।
आप एक ट्रस बनाइए और उसके ऊपर क्या करिए, उसके ऊपर आप कोई भी कवरिंग करिए। अभी हम लोगों ने देखा घास फूस से लेके जीआई सीट तक का प्रयोग किया जाता है। तो अगर हम इस परलिन को बना रहे हैं, इस परलिन, अब इसके बाद हमें क्या करना है, कवरिंग करना है। तो उस कवरिंग को रोकने के लिए, उसको जकड़ने के लिए कोई तो व्यवस्था करनी पड़ेगी। तो जो जकड़ने के लिए, उसको बांध के पकड़ने के लिए, यानी एक हमारा राफ्टर से अगर बात करें यहाँ पे कि एक कैंची से एक ट्रस को दूसरे ट्रस से जकड़ने के लिए और कवरिंग जो हमारी की गई है उसको बांध के रखने के लिए हम परलिन का प्रयोग करते हैं। ठीक है, परलिन की जो लंबाई होती है वो जो छत की लंबाई होगी उसके बराबर होती है। छत चादरें इन्हीं परलिन पर जड़ी जाती हैं। लहरिया चादरें आप लोगों ने देखा होगा कि कुछ इस तरीके की जो लहरिया चादरें होती हैं इस तरीके से, ठीक है, लहरिया चादरें जो जीआई सीट की या फिर एस्बेस्टस सीमेंट की जो होती हैं वो की गेज मोटाई को ध्यान में रखते हुए परलिनों की आपसी दूरी कम से कम 1.6 मीटर से 2.8 मीटर तक रखी जाती है। ठीक है, तो बेसिकली हमने देखा कि परलिन क्या होते हैं कि एक ट्रस को दूसरे ट्रस से क्या किया जाता है, आपस में बढ़िया बांधने के लिए, जकड़ने के लिए, और जो हम उसके ऊपर कवरिंग करते हैं ट्रस के ऊपर उसको भी क्या करता है वो बांध के रखता है। तो उसी को हम क्या कह रहे हैं, उसी यानी जो बांध के बांधने वाला जो मेंबर है उसी को हम क्या कहते हैं, परलिन के नाम से जानते हैं। ठीक है, चलिए, to fasten one truss to another and to provide proper support, proper support provide करने के लिए, एंड टू क्या है, fasten one truss to another के लिए और provide proper support to the sheet the यहाँ पे many elements which are install parallel to the ridge and the above the main rafter are called, इसी को हम क्या कहते हैं, परलिन बोलते हैं। The length of the purlin is equal to the length of the roof. Roofing sheets are fixed किया जाता है ऑन these purlin. ठीक है, इसी परलिन के ऊपर जो हमारे रूफिंग सीट्स होते हैं उसको क्या किया जाता है, फिक्स कर दिया जाता है, ठीक है, जकड़ दिया जाता है। Keeping in mind the gauge thickness of the corrugated sheet, ठीक है, गैल्वेनाइज सीट हो सकती है या एस्बेस्टस सीमेंट सीट्स जो होते हैं, the distance यानी जो परलिन की डिस्टेंस होती है वो हम कहाँ पे रखते हैं, कितना रख के रखते हैं, इसको 1.6 मीटर से 2.8 मीटर के बीच में रखते हैं। ठीक है, परलिन्स को लगाते चले जाते हैं। चलिए अब बात करते हैं यहाँ पे, देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है कि एक हमारा क्या है, जैसे मान लेते हैं ट्रस का मेंबर एक ये है, एक ट्रस का मेंबर ये है, इसके बीच में इसको बांध के रखने के लिए यहाँ पे आप देख पा रहे हैं इस तरीके से परलिन लगाई जाती है। ठीक है, इस तरीके से क्या किया जा रहा है, ये जितना भी आप, ठीक है ना, ब्राउन टाइप का ये देख पा रहे हैं, इसको हम क्या कह रहे हैं, ये सारे हमारे परलिन हैं, ठीक है। तो ये हमारे क्या है, बेसिकली परलिन क्या कर रहा है, परलिन बांध के रख रहा है जो अंदर साइड का जो हमारा ट्रस है और जो बाहर साइड का जो ट्रस है इसको बांध के रखता है। इसके अलावा ये क्या करता है, ये जो कवरिंग की गई है इसको भी क्या करता है, बांध के रखता है, ठीक है। तो ये हमारा क्या हो गया, परलिन। अब बात करते हैं कॉमन राफ्टर, ठीक है। कॉमन राफ्टर क्या होते हैं, देखिए कॉमन जो राफ्टर होते हैं, जब ढालू छतों को ढांपने के लिए खपरेल या स्टेलें लगानी होती है, ध्यान देंगे, जब ढालू छतों को क्या होगा यहाँ पे ढांपने के लिए यानी कवर करने के लिए खपड़ैल वगैरह या टाइल्स की बात हो रही है कि ज़रूरत होती है या लगानी पड़ती है, तो इसके आधार के लिए परलिनों पर थोड़ी-थोड़ी जगह पर आड़ी कड़ियाँ लगाई जाती है। क्या लगाई जाती हैं, कड़ियाँ लगाई जाती हैं, ठीक है, जिन्हें साधारणतः राफ्टर कहते हैं। ये बत्ते परलिनों के लंबवत और मुख्य राफ्टर के समांतर होते हैं, ठीक है। इनकी आपसी दूरी तथा माप इस पर लगाई जाने वाले स्लेटों या टाइलों के माप के अनुसार रखी जाती है। हम किस साइज का स्लेट या फिर टाइल्स को लगा रहे हैं, ये हमारे ऊपर क्या होगा, इसके माप के ऊपर डिपेंड करता है कॉमन राफ्टर की यहाँ पे दूरी, ठीक है। तो अगर बात करें यहाँ पे, देखिए अगर हम बात करें यहाँ पे कॉमन राफ्टर की, ठीक है, तो कॉमन राफ्टर की अगर हम बात करें तो देखिए यहाँ पे ये क्या है हमारा कॉमन राफ्टर, ये आप देख पा रहे हैं, ये वाला जो हमारा मेंबर है ये क्या है, इसी को हम कॉमन राफ्टर के नाम से जान रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं, ठीक है ना, ये जो हमारा क्या है कॉमन राफ्टर, इस तरीके से ये वाला पोर्शन, ठीक। तो हमने देखा यहाँ पे कॉमन राफ्टर के बारे में, ठीक है। जब तक हमने क्या कहा, ये इंपॉर्टेंट भी है बेटा, एक बार क्या है कि जब ढालू छतों को ढांपने के लिए हम क्या करते हैं, खैपरेल या स्टीलें लगानी पड़ती है, तो इसके बेस पे हम क्या करते हैं, परलिन को थोड़ी-थोड़ी दूरी पर आड़ी कड़ियां लगाई जाती हैं, जिन्हें साधारणतः हम कॉमन राफ्टर के नाम से जानते हैं। ये बतखें परलिनों के लंबवत और मुख्य राफ्टर के समांतर होती हैं बेटा। इनकी आपसी दूरी तथा माप इस बात इस पर लगाई जाने वाली स्लेट या टाइल्स के माप के अनुसार रखी जाती है इसकी, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं रिज की, ठीक है बेटा, कि रिज क्या होते हैं, ये भी इंपॉर्टेंट है बेटा आपके लिए, ठीक है ना, ये भी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है।
ये भी इंपॉर्टेंट है बेटा आपके लिए। चलिए अब देखिए बात करते हैं रिज की। तो आप लोगों ने जान, जानते हैं आप कि जहां पे हमारी सारी की सारी मेंबर्स क्या होती हैं बेटा कि जुड़ी रहती हैं आपस में। देखिए यहाँ पे जितने भी हमारे ट्रसेस वगैरह हैं यहाँ पे आके क्या होती हैं, जुड़ी होती हैं, होती हैं कि नहीं? यानी यहाँ वाला भी आएगा, यहाँ वाला भी आएगा, यानी जो ये बीच वाला जो बोर्ड है ना, ये ये वाला यहाँ पे जहाँ पे ये सारी की सारी ट्रसें जुड़ रही हैं, इसी को हम रिज के नाम से जानते हैं। और इसके ऊपर अगर हम क्या करते हैं, क्योंकि यहाँ से बारिश का पानी घुस ना जाए तो इसके ऊपर हम क्या करते हैं, रिज के ऊपर कवरिंग भी कर देते हैं, ठीक है। इसके ऊपर हम क्या करते हैं, कवरिंग कर देते हैं, तो उसी को हम रिज कवरिंग के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो रिज क्या कहते हैं कि जहां पे सारे मेंबर आके क्या कर रहे हैं, जुड़ रहे हैं, मीट हो रहे हैं, मिल रहे हैं, इसी को हम क्या कहते हैं, ये वाला जो पोर्शन होगा जहां पे मिल रहे हैं, इसी को हम किसके नाम से जानते हैं, इसी को रिज के नाम से जानते हैं, ठीक है। चलिए अब देखते हैं एक बार थ्योरी। देखिए ढालू छत का सबसे ऊपरी भाग, देखिए सबसे ऊपर वाला पार्ट था जहां छत की दोनों ओर की ढालें आकर मिलती हैं, ठीक है। दोनों साइड्स की क्या है, इधर की और इधर की छतें आके ढालें मिलती हैं, और सबसे ऊपरी भाग, ठीक है, उसी को रिज के नाम से जाना जाता है। रिज छत की लंबाई के समांतर होती है। क्या होती है, रिज जो होती हैं छत की लंबाई के समांतर होती हैं, पैरेलल होती हैं, और उनमें जो पट्टी लगी रहती है उसे रिज पट्टी यानी रिज बोर्ड या फिर रिज पीस के नाम से जाना जाता है। इसमें जो पट्टी लगी रहती है, ये देखिए इसमें एक पट्टी लगी हुई है ना, इसको रिज बोर्ड या रिज पीस के नाम से जाना जाता है, ठीक है। रिज का ऊपरी भाग जो होता है, सबसे ऊपर वाला भाग होता है, प्रायः अर्धगोलाकार रखा जाता है। यानी अर्धगोलाकार का मतलब क्या है, कुछ इस तरीके से, ठीक है ना, इसी तरीके से होगा। तो ये क्या है, अर्धगोलाकार है, ठीक है, ताकि शीर्ष से वर्षा जल प्रवेश न कर पाए। जब बारिश होगी तो यहाँ से पानी ना आए अंदर, इसलिए हम क्या करते हैं, रिज यहाँ पे कवरिंग कर देते हैं, ठीक है। रिज का ऊपरी भाग प्रायः अर्धगोलाकार रखा जाता है ताकि वहां से पानी जो है वर्षा का प्रवेश ना कर पाए। इसे रिज टोपी या रिज कवर के नाम से जानते हैं। ये वाला जो हम क्या कर रहे हैं, इसी को रिज टोपी के नाम से जाना जाता है। चलिए, the upper most part of a sloped roof, जो स्लोप्ड रूफ का जो सबसे ऊपर वाला पार्ट होता है, where the slope of the both side, यानी इधर का स्लोप और इधर का slope of the roof meet मिलते हैं आपस में, कॉल्ड रिज, इसी को रिज के नाम से जाना जाता है, ठीक है। The ridge is parallel, ये क्या होते हैं, पैरेलल होते हैं to the length of the roof, ये रूफ के क्या होते हैं, लंबाई के पैरेलल होते हैं।
और ये क्या होते हैं, स्ट्रिप जो अटैच होते हैं to it, it is called ridge board या फिर इसी को रिज पीस के नाम से जाना जाता है। The upper most part of the ridge, जो रिज का जो अपर मोस्ट पार्ट होता है, ठीक है, is often kept semi circular होता है, ठीक है ना। ये कैसा होता है, सेमी सर्कुलर साइड का होता है, so that rain water can not enter from the top. Top से रेन वाटर के लिए इस ये हमारा क्या किया जाता है, कवरिंग किया जाता है। It is called ridge cover, इसी को रिज कवर के नाम से जाना जाता है। चलिए अब देखिए इसके बाद आता है हिप। हिप क्या होता है, ठीक है। अब हमारा नेक्स्ट क्या है, हिप। अब यहाँ पे बात करेंगे, देखिए यहाँ पे डिफरेंट टाइप्स के टर्म की तो हम बात कर रहे हैं, जिसमें हम लोगों ने यहाँ पे डिफरेंट टाइप्स के टर्म के बारे में बहुत अच्छे तरीके से बात किया, ठीक है। अब यहाँ पे बात करते हैं किसकी, अब यहाँ पे बात करते हैं किसकी, हिप की, ठीक है, जिसको हम पुट्टा या हिप कहते हैं। देखिए घाटी के यानी स्लोप की क्या हो रहा है यहाँ पे, घाटी के बाहर ढालू भाग को पुट्टा या हिप कहते हैं, ठीक है। हमने क्या कहा कि इसके जो बाहरी वाला होता है इसी को हम किसके नाम से जानते हैं, इसी को हम जानते हैं हिप के नाम से। चलिए देख लेते हैं फिगर के माध्यम से एक बार कि हम हिप किसको कह रहे हैं। देखिए देखिए यहाँ पे अगर हम बात करें हिप की, तो आप देख पा रहे हैं कि जो हमारा हिप क्या है, हिप राफ्टर, ये क्या है, इस तरीके का ये जो आउटर वाला ये भाग है ना, ये वाला देख पा रहे हैं आप, जो हमने यहाँ पे मार्क किया हुआ है रेड कलर से, इसको हम किस नाम से जानते हैं। अभी हमने बताया कि ये जो हॉरिजॉन्टल यानी जो हमारी ये जो हॉरिजॉन्टल हमारी क्या थी, किनारा थी, इसको इब्स के नाम से जानते हैं। लेकिन अगर बात करें यहाँ पे हिप राफ्टर की, तो ये आप देख पा रहे हैं ये वाला जो पोर्शन है हमारा, ये वाला, इसको हम क्या कहते हैं, इसी को हम हिप राफ्टर कहते हैं, ठीक है। ये अंदर वाला हमारा क्या था, ये बाहर वाला भाग था, और ये क्या है, अंदर वाला, ठीक है। तो देखते हैं यहाँ पे हिप की बात करते हैं। हिप की अगर हम बात करें यहाँ पे, ठीक है, हिप की, देखिए घाटी के बाहरी ढालू भाग को पुट्टा या हिप कहते हैं, ठीक है। हिप रेखा पर वर्षा का पानी दो भागों में विभाजित होता है। अभी आप लोगों ने देखा कि कुछ इस तरीके से था और इस पे क्या होगा, क्योंकि ये स्लोपी है तो ये क्या करेगा, जो वर्षा का पानी होगा, एक तो इस साइड राइट साइड, एक क्या होगा लेफ्ट साइड, ये क्या करेगा, पानी को डिस्ट्रीब्यूट कर देगा, विभाजित कर देगा, ठीक है। चलिए तो घाटी के बाहरी, ठीक है, घाटी के बाहरी, एक सेकेंड बेटा, देखिए हमने क्या कहा, पुट्ठा हीप। देखिए घाटी के बाहरी ढालू भाग को पुट्ठा या हीप कहते हैं। हीप रेखा पर वर्षा का पानी दो भागों में विभाजित हो जाता है, यानी डिवाइड हो जाता है, ठीक है, होकर अलग-अलग छतों की त्रिकोणीय ढालू सतह पर बहने लगती है, ठीक है। त्रिकोणीय क्या होगी, ढालू सतह पर बहने लगती है, अतः यहाँ गटर की कोई आवश्यकता नहीं होती, यहाँ पे गटर की कोई जरूरत नहीं पड़ती है, ठीक है। तो उसी को हम क्या कहते हैं, हीप कहते हैं। The outer sloping part of the valley is called but या हीप के नाम से जानी जाती है। एट द हीप, इस हिप, हिप लाइन पर the rain water gets divided, ये क्या होते हैं, रेन वाटर डिवाइडेड हो जाते हैं into two parts and start flowing over the triangular sloping surface of the different roof, hence there is no need of gutter here, ठीक है, यहाँ पे गटर की जरूरत नहीं पड़ती है, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं किसकी, वैली की। अब देखिए यहाँ पे किसकी बात कर रहे हैं हम, वैली की, यानी घाटी की, ठीक है। अब देखिए घाटी क्या होता है। देखिए हम जब जानते हैं कि जब दो ढालू छतें आपस में समकोण अथवा किसी अन्य न्यून कोण पर मिलती हैं, क्या हो रही है बात कि देखिए जब दो क्या हो रही है कि दो स्लोपिंग हमारी रूफ आपस में या तो यहाँ पे राइट एंगल पे मिल रही हैं, यानी यहाँ पे जब दो ढालू छतें आपस में समकोण पे यानी 45 या 90 डिग्री पे मिलती हैं, ठीक है, तो यहाँ पे क्या होता है, तो जो भीतरी संगम को घाटी कहते हैं, जो भीतरी संगम होगा उसको क्या कहते हैं, घाटी कहते हैं, वैली कहते हैं। एक बार देख लेते हैं फिगर के माध्यम से कि वैली किसको कहते हैं, ठीक है। अगर यहाँ पे बात करें किसकी, वैली की, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हमने क्या कहा कि दो कॉमन क्या है जो राफ्टर आपस में मिलते हैं, ध्यान से समझेंगे बेटा। देखिए वैली, देखिए यहाँ पे वैली की बात करते हैं। देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है कि दो क्या है स्लोपी आपस में जो मिल रहे हैं, यानी दो क्या हो रहे हैं कि जो इस तरीके से दो राफ्टर क्या हो रहे हैं आपस में मिल रहे हैं, ठीक है ना। यहाँ पे बात करें, देखिए ये इस तरीके से और एक इस तरीके से, यहाँ पे जब दो क्या हो रहे हैं, यहाँ पे हमने कहा कि जब दो ढालू छतें, एक छत इधर एक इधर, इस तरीके से मिल रहे हैं, तो इसके अंदर वाला क्या होगा, इनकी छतों से क्या है अंदर वाला जो हमारा पोर्शन होगा, इसी को हम क्या कहते हैं, घाटी कहते हैं। इसके अंदर वाला जो हमारा भीतरी वाला भाग होगा, भीतरी वाले भाग को, ठीक है।
घाटी में दोनों छतों से बहता हुआ रेन वाटर एक ही ढालू रेखा पर आकर मिलता है, ठीक है, और क्या होता है, ठीक है, मिलता है, और जिसके लिए साझा गटर यानी घाटी गटर लगाया जाता है, ठीक है ना। तो देखिए यहाँ पे अगर बात करें तो यहाँ पे दो टाइप्स के हमारे क्या है, एक छत ये है स्लोपी रूफ, एक स्लोपी रूफ ये है। अब इसके क्या है कि ये आपस में या तो 90 डिग्री पे या 45 डिग्री पे मिल रहे हैं, तो इनके पे क्या होगा कि जब बारिश होगी तो यहाँ से बारिश आएगी, यहाँ से, तो इसके ऊपर क्या होगा, इस तरीके से आएगा, और दोनों का जो कॉमन वाटर होगा वो क्या होगा, इस, इस पोर्शन से क्या होगा, क्योंकि ये स्लोप होगा तो यहाँ से क्या होगा, वाटर हमारा रिलीज होगा, छत से बाहर से निकल जाएगा, ठीक है ना, छत से निकल जाएगा बाहर की ओर, ठीक है। तो इसके यानी दोनों कॉमन के जो अंदर वाला जो पोर्शन होता है उसी को हम क्या कहते हैं, उसी को वैली यानी घाटी के नाम से जानते हैं। जब दो ढालू छतें आपस में समकोण या फिर किसी अ, अ, या किसी अन्य न्यूनकोण, न्यूनकोण पर मिलती हैं तो भीतरी संगम को, इसके जो भीतरी वाला संगम होगा उसको हम घाटी के नाम से जानते हैं, घाटी कहते हैं। घाटी में दोनों छतों से बहता हुआ रेन वाटर इससे और इससे एक ही ढालू रेखा पर आकर मिलते हैं यहाँ पे, हाँ, जिसके लिए साझा गटर लगाया जाता है, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं when two sloping roofs meet each other at right angle, कहां पे मिलते हैं, राइट एंगल यानी 90 डिग्री पे, या फिर at any other acute angle the inner junctions is called. Inner की जो जंक्शन होगी जहां पे दोनों मिल रहे हैं उसको हम क्या कहते हैं, वैली के नाम से जानते हैं। In the valley the rain water flowing from both the roof converge on the same sloping line for which a common gutter is install. Common gutter को इंस्टॉल कर लेते हैं, ठीक है ना। इसके लिए भी काम दे देगा और यहां से देगा, और यहां से क्या होगा, इनकी स्लोप से जो भी रेन की वाटर होगी वो बाहर निकल जाएगी, ठीक है, ढाल के द्वारा। तो ये हमने देखा वैली के बारे में। तो यहाँ पे डिफरेंट टाइप्स के हम लोगों ने डिफरेंट टाइप्स के यहाँ पे हम लोगों ने ग्लोसरी ऑफ टर्म के बारे में देखा, जो हमारे स्लोप की बार, जो स्लोप पिच्ड यानी स्लोप कहें या पिच्ड कहें, रूफ में यूज किए जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्लासेस में कुछ और ग्लोसरी ऑफ टर्म के बारे में देखेंगे, देन हम क्या करेंगे, नेक्स्ट प्रोसीड करेंगे, ठीक है। तो अब आप लोगों का कोई डाउट है तो बेटा एक बार पूछ लीजिए, दो मिनट का टाइम है आपके पास। अगर आपको कोई डाउट लगता है अभी तक आज की क्लास में कोई भी, तो आप फटाफट पूछ सकते हैं दो मिनट में। और एक बार कमेंट करके ये भी बताएंगे बेटा कि आज का क्लास कैसा लगा, आप लोगों को मजा आया कि नहीं, एक बार कमेंट करके बताएंगे।
तो आज की क्लास में हम लोगों ने यहाँ पे चैप्टर नंबर नाइन को चैप्टर नंबर नाइन में हम लोगों ने डिफरेंट टाइप्स के बहुत सारी चीजों को यहाँ पे कवर कर लिया है, ठीक है ना। यहाँ पे अगर बात करें सिलेबस की तो देखिए हम लोगों ने टाइप ऑफ रूफ के बारे में बात कर लिया, कॉन्सेप्ट ऑफ फ्लैट, पीस्ड और आर्च्ड रूफ के बारे में बात किया। फिर यहाँ पे डिफरेंट टाइप्स की जो ग्लोसरी ऑफ टर्म है इसके बारे में हम लोगों ने बात किया है, ठीक है। चलिए, नहीं बेटा अभी चैप्टर खत्म नहीं हुआ है। चलिए, मजा आ गया है सर, चलिए बहुत बढ़िया। चलिए पीडीएफ क्लास के बाद कल की और आज की दोनों डल जाएगी बेटा, चेक कर लेंगे आप। ऑल क्लियर, ओके बेटा, ठीक है। फिर क्लास को एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में नए एनर्जी के साथ, नए टॉपिक के साथ, ठीक है। तब तक के लिए bye bye and take care.